नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस नए वीडियो में आप सभी छात्र छात्राओं को फिर से एक नई जानकारी बताना चाहेंगे। दोस्तों, मध्य प्रदेश में कॉलेज एडमिशन सत्र 2024-25 के अंतर्गत द्वितीय चरण की जो काउंसलिंग प्रवेश प्रक्रिया वो प्रारंभ हो चुकी है। अगर आप कक्षा बारहवीं के बाद ग्रेजुएशन जिसमें B A, B S C, B com, B A, B B A, B A, L L B और पोस्ट ग्रेजुएशन में M A, M S C, M com, L L M और बी लेब आदि का कोर्स यहाँ पे करना चाहते हैं, या पहले राउंड में आपने रजिस्ट्रेशन किया था आपको कॉलेज नहीं मिला था, या फिर आप जो है सेकंड राउंड में नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, चॉइस फिलिंग करना चाहते हैं, तो इसकी जो डेट है वो ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पे हम आपको जानकारी बताना चाहेंगे आप किस डेट से किस डेट तक जो है अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस डेट में आपको आपका चॉइस फिलिंग होगा और यहाँ पे आपका जो मेरिट लिस्ट है वो किस डेट में जारी होगा। तो सेकेंड राउंड की जो प्रवेश प्रक्रिया है वो यहाँ पर प्रारंभ हो चुकी है। सबसे पहले यहाँ पे हम जो है पीडीएफ ओपन करते हैं, समय सारणी है यहाँ पे जो आप देख सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ग्रेजुएशन से संबंधित छात्रों के लिए द्वितीय चरण, जो कि ऑनलाइन पंजीयन की जो तिथि है वो सत्ताईस पाँच दो हज़ार चौबीस से तेरह छः दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है। यानी सत्ताईस पाँच चौबीस से तेरह छः दो हज़ार चौबीस तक आप अपना जो आवेदन है वो कर सकते हैं, या फिर आपको फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन किया था, कॉलेज नहीं मिला है तो चॉइस फिलिंग भी कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो दस्तावेजों का सत्यापन है वो ऑनलाइन ही होगा, जो कि चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक होगा। इसके बाद आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट है, जो आवंटन सूची अलॉटमेंट लेटर है, वो आपका उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस को आप अपना अलॉटमेंट लेटर प्रिंट कर पाएंगे। आपको अगर कॉलेज मिल जाता है तो आप जो है शुल्क भुगतान की प्रक्रिया जो है उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस से सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस तक कर पाएंगे। तो यहाँ पे उन्नीस छः दो हज़ार चौबीस से सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस के बीच में आप अपना शुल्क भुगतान करके जो है एडमिशन ले सकते हैं। इसके बाद अगर आपको मन का जो आपने कॉलेज भरे हैं उसमें अगर आपको जो आपका कॉलेज लेना है वो नहीं मिलता है तो आप जो है अपग्रेड की प्रक्रिया कर, कर सकते हैं सत्ताईस छः दो हज़ार चौबीस तक। इसके बाद आपको जो है यहाँ पे इसका मेरिट लिस्ट एक सात दो हज़ार चौबीस को जारी किया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, तो पीजी के लिए द्वितीय चरण की जो काउंसलिंग प्रवेश प्रक्रिया है, समस्त अभ्यर्थियों के लिए जो नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं अट्ठाईस पाँच दो हज़ार चौबीस से चौदह छः दो हज़ार चौबीस तक। इसके बाद जिन छात्र छात्राओं को कॉलेज फर्स्ट राउंड में नहीं मिला है और रजिस्ट्रेशन किया था वो यहाँ पे चॉइस फिलिंग भी अपना कर सकते हैं, वो भी अट्ठाईस पाँच चौबीस से चौबीस छः दो हज़ार चौबीस तक अपना चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। इसके बाद इनका भी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो ऑनलाइन होगा और ऑनलाइन वेरिफिकेशन की जो डेट है वो अठारह छः दो हज़ार चौबीस तक रखी गई है। इसके बाद आपका जो सीट अलॉटमेंट लेटर है, मेरिट लिस्ट है, वो यहाँ पे बाईस छः दो हज़ार चौबीस को जारी होगा। और आप जो है आपको कॉलेज में नाम आ जाता है और आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो बाईस छः दो हज़ार चौबीस से उनतीस छः दो हज़ार चौबीस तक शुल्क भुगतान कर प्रवेश ले सकते हैं। अगर आप जो है अपने कॉलेज को अपग्रेड करते हैं तो इसका जो मेरिट लिस्ट है वो दो सात दो हज़ार चौबीस को जारी किया जाएगा। अब हम मुख्य पोर्टल पर चलते हैं, यहाँ पे आपको जानकारी दे दें। सबसे पहले हमने जो है ई प्रवेश का पोर्टल ओपन किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है।
तो यहाँ पे आप ग्रेजुएशन के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो अंडर ग्रेजुएट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर एलएलबी और एलएलबी ऑनर्स का कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है। तो हम यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, हमारे सामने पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड राउंड प्रारंभ हो चुका है और यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ चुका है। न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पे प्रारंभ हो चुके हैं, डेट यहाँ पे दी गई है। इस ऑप्शन पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको यहाँ पे choice filling only registered candidate का ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन पर जाकर आप अपना कॉलेज चॉइस फिलिंग करेंगे, जिसकी भी डेट यहाँ पे दी गई है, और इस लिंक पर ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना चॉइस फिलिंग कर पाएंगे। तो ये दोनों प्रक्रियाएं आपके लिए फर्स्ट राउंड के समान ही हैं। तो आपने अगर अभी पहले रजिस्ट्रेशन नहीं किया है फर्स्ट राउंड में तो न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर कॉलेज चॉइस फिलिंग करना है और कोर्स चॉइस फिलिंग करना है। इसके बाद जिन छात्रों ने पहले रजिस्ट्रेशन किया था और कॉलेज नहीं मिला है वो केवल यहाँ पे सेकंड राउंड की जो चॉइस फिलिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, इस ऑप्शन पर जाकर केवल अपना चॉइस फिलिंग करेंगे, उन्हें दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद अगर आप अपना जो वेरिफिकेशन स्टेटस देखना चाहते हैं, चॉइस फिलिंग या रजिस्ट्रेशन की रसीद निकालना चाहते हैं, वेरिफिकेशन की रसीद निकालना चाहते हैं, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन, चॉइस फिलिंग और वेरिफिकेशन रिसिप्ट का ऑप्शन है। इस ऑप्शन पर जाकर अपना जो रसीद है वो प्रिंट कर सकते हैं, दोबारा प्रिंट का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो ये प्रक्रिया थी। और जो छात्र छात्राएं फर्स्ट राउंड में अपना जो मेरिट लिस्ट देखना चाहते हैं कि कितने पे गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे रैंक दी गई है। इस रैंक में आपको पता चल जाएगा कितने पे, कितने परसेंट पर आपका कॉलेज यहाँ पे जो है किस किस को मिला है। तो ये प्रक्रिया थी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन सेकंड राउंड के लिए। तो सेकंड राउंड की प्रक्रिया के लिए आप अपना जो ऑनलाइन आवेदन है वो कर सकते हैं। और कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।